अब मैं सेशन स्टार्ट कर रहा हूँ, रिकॉर्डिंग मिल जाएगी आपको ग्रुप में, ठीक है, मिल जाएगा अविनाश जी, थोड़ा वेट करिए, ठीक है ना। चलिए हम क्लास स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो हम लोग क्या डिस्कस कर रहे थे, हमने सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना सीख लिया था। एक फटाफट पांच मिनट का हम रिवीजन सेशन रखेंगे जो कल पढ़ा था, और फिर आगे कंटिन्यू करेंगे। तो हमने सीखा था कि मार्ग सॉफ्टवेयर में सबसे पहला काम जो हम करते हैं वो क्या करते हैं कि जिस फर्म की हमें अकाउंटिंग करनी होती है उस फर्म को हम क्रिएट करते हैं, ठीक है ना। जिस फर्म की हम अकाउंटिंग करते हैं उस फर्म को हमें क्या करना पड़ता है, क्रिएट करना पड़ता है, ठीक है। तो चलिए ठीक है जावेद, आप रिकॉर्डिंग आपको मिल जाएगी जावेद, आप दे दी, ऑन कर लो जावेद। इधर देखिए, अब मुझे पढ़ाने दीजिए, जिनके पास रिकॉर्डिंग नहीं हम दे देंगे ग्रुप में। सबसे पहला काम हम क्या करते हैं, सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने के बाद जिस फर्म की हमें अकाउंटिंग करनी होती है उस फर्म को हम सॉफ्टवेयर में क्रिएट करते हैं। तो ये बताइए, अगर मुझे यहाँ अपनी एक नई कंपनी क्रिएट करनी है जिस फर्म की हमें अकाउंटिंग करनी है, तो क्या MargERP सॉफ्टवेयर में कंपनी क्रिएट करने की शॉर्टकट की क्या है? फटाफट चैट बॉक्स में लिख के बताओ। वेरी गुड, F2, बिल्कुल सही बताया, ठीक है। F2, F2 हम करते हैं तो सॉफ्टवेयर हमें कंपनी क्रिएट करने का ऑप्शन देता है, ठीक है। तो F2 किया, जैसे ही F2 किया, देखो यहाँ पे यही लिस्ट ऑफ कंपनी के स्क्रीन पर जैसे ही आप F2 करोगे तो आप सॉफ्टवेयर आपको नई कंपनी क्रिएट करने का ऑप्शन देगा। यानी मार्ग सॉफ्टवेयर में हम मल्टीपल कंपनीज की अकाउंटिंग कर सकते हैं। तो हमें जिस कंपनी के अकाउंट्स मेंटेन करने होते हैं सॉफ्टवेयर में सबसे पहले क्या करना पड़ता है, लिस्ट ऑफ कंपनी पे जाके उस कंपनी को हमें क्रिएट करना होता है। तो F2 करके हमने कंपनी बना ली, ठीक, बिल्कुल सही है अतुल। अब हमने मान लो बना लिया KPL India private limited, ये भी फर्म का नाम है, कंपनी का एड्रेस दिल्ली, फिर कंपनी का फोन नंबर, फिर कंपनी का ब्रांच कोड। तो मैंने आपको बताया था कि ब्रांच कोड क्या होता है, वो कंपनी का शॉर्ट नेम ले लेता है। देखो केपीएल का के, इंडिया का आई, ठीक। और हमने आपको सिखाया था कि ब्रांच कोड ऑप्शन का यूज करके हम मार्ग सॉफ्टवेयर में सेम नाम से मल्टीपल कंपनी बना सकते हैं, लेकिन हर कंपनी का ब्रांच कोड क्या होगा, अलग अलग होगा। यानी अगर मार्ग सॉफ्टवेयर का यूज करके हम मार्ग सॉफ्टवेयर में एक ही नाम से कई कंपनियां बना सकते हैं, लेकिन हर कंपनी का ब्रांच कोड क्या होता है, अलग अलग होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
फटाफट इसको रिवीजन करेंगे। फिर fax number, website, email address. अब आपकी कंपनी, जिस कंपनी की आप अकाउंटिंग करने जा रहे हो, कंपनी कहाँ पे है? हमने कहा इंडिया में है। अगर इंडिया से बाहर भी मार्ग चलता है तो आप, अगर आपकी बाहर की कंट्री है तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। फिर स्टेट, आपकी कंपनी किस स्टेट में है, तो देखिए यहाँ पे आपको स्टेट का नाम लिखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ उसका क्या करना है, आपको कोड डाल देना है। जीएसटी में हर स्टेट का एक कोड बताया गया है। जैसे अगर मैं दिल्ली में हूँ, दिल्ली का स्टेट कोड क्या है, जीरो सेवन, तो जीरो सेवन यहाँ टाइप कर दो। ये कल पढ़ाया हुआ सिखा रहे हैं। फिर बिजनेस टाइप, कि आपकी कंपनी किस टाइप का बिजनेस करती है। अगर आपकी कंपनी फार्मा का बिजनेस कर रही है तो यहाँ फार्मा सेलेक्ट कर दीजिए। अगर आपकी कंपनी सुपरमार्केट का बिजनेस करती है तो सुपर, हमने फार्मा डिस्ट्रीब्यूशन ले लिया। वर्किंग स्टाइल, नंदनी ने कल बताया था कि अगर नॉर्मल लेंगे तो सॉफ्टवेयर हमें कंपनी के अंदर जो भी आइटम हम परचेज सेल करेंगे बैच नंबर मेंटेन करने का ऑप्शन नहीं देगा, सेकेंडरी करेंगे तो देगा, ठीक, तो सेकेंडरी रखते हैं। फिर यहाँ सिलेक्शन में सेल्फ, जीएसटी नंबर, जरा फटाफट बताओ जीएसटी नंबर कितने डिजिट का होता है? जीएसटी नंबर कितने, बिल्कुल सही है अभिजीत जी, पंद्रह डिजिट का होता है, बिल्कुल ठीक, ठीक है। तो हम यहाँ डमी डाल देते हैं, कह रहा गलत जीएसटी नंबर डाला, हमने कहा इसी को एक्सेप्ट कर लो, और बाकी इंफॉर्मेशन है, है तो डालिए, नहीं तो एंटर कर करके सेव कर लीजिए। ये पढ़ा हुआ है आप लोगों का, यानी जिस कंपनी की हमें अकाउंटिंग करनी है उस कंपनी को हमने क्रिएट तो कर लिया। अब अगला पॉइंट, अगर बताओ हमने जो कंपनी बनाई है अगर इसमें हमें कोई चेंजेस करना है या कोई मॉडिफिकेशन करना है, बिल्कुल सही गौरांग, अगर हमें कंपनी बनाने के बाद जो कंपनी हमने क्रिएट की है उसमें किसी भी प्रकार का हमें कोई चेंज करना है या कोई मॉडिफिकेशन करना है तो उसकी शॉर्टकट की क्या होती है? एफ थ्री, बिल्कुल सही बताया है गौरांग ने। अब मान लो इस कंपनी को बनाते समय कोई गलती कर दी, बिल्कुल सही कौशल जी, अतुल बिल्कुल सही, कंपनी बनाते समय कुछ गलती कर दी, सपोज कंपनी का नाम गलत हो गया, my KPL India private limited ने केपीएल इंडिया लिमिटेड था, तो जिस कंपनी में हमें चेंजेस करना है उसी कंपनी पे, उसी कंपनी पे हम एफ थ्री करते हैं, ठीक है, एक मिनट, ठीक है, जिस कंप-, जिस कंपनी में हमें चेंजेस करना है उस पर एफ थ्री प्रेस करो तो देखो कंपनी ऑल्ट्रेशन की विंडो आ गई। अब यहाँ हमने एड्रेस डालना था ए ब्लॉक, ठीक, आप चेंज जो भी चेंज करना चाहो वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो, न्यू दिल्ली, ठीक। अच्छा अच्छा ये बताओ अब मुझे जो भी चेंजेस करने हैं, मान लो मैंने यहाँ कंपनी का नाम चेंज किया है केपीएल इंडिया लिमिटेड। अब एक तो तरीका सेव कराने का है, एंटर एंटर करके सेव कराएँ। मार्ग सॉफ्टवेयर में सेव कराने की शॉर्टकट की क्या होती है, फटाफट चैट बॉक्स में लिख के बताओ। मार्ग सॉफ्टवेयर में सेव कराने की शॉर्टकट की क्या होती है?
कल बताया था। वेरी गुड, बिल्कुल सही, कंट्रोल डब्ल्यू, ठीक है। तो अगर हम यहीं पे कंट्रोल डब्ल्यू प्रेस करें, एक मिनट रुकना, एक पर्सन क्या है आज। हाँ रंजी बताइए, कोई बात नहीं, रिकॉर्डिंग भेज दूँगा तुम्हें, ठीक है, ठीक। तो यहाँ पे देखिए, कोई भी चेंज करने के बाद अगर आपको सेव करना है तो एक तो तरीका एंटर करके सेव कराइए या कंट्रोल डब्ल्यू करिए। ये देखो कंपनी का नाम बन गया केपीएल इंडिया लिमिटेड। अगला क्वेश्चन, कंपनी बनाने के बाद ऐसी कौन सी दो इंफॉर्मेशन होती है जिसको हम मॉडिफाई नहीं कर सकते? मान लो हमने कंपनी बना ली, इसमें कुछ चेंज करना तो एफ थ्री कर देंगे, लेकिन कंपनी बनाने के बाद ऐसी कौन सी दो इंफॉर्मेशन होती है जिसको हम चेंज नहीं कर सकते हैं? फटाफट बताओ, कल ही बताया था। नहीं गौरांग, वर्किंग स्टाइल चेंज हो जाएगी। हाँ अभिजीत जी Financial Year बिल्कुल ठीक। देखो नंदनी ने बिल्कुल सही बताया, अभिजीत जी ने भी सही बताया है। बिजनेस टाइप और Financial Year. कंपनी बनाने के बाद दो इंफॉर्मेशन ऐसी होती है जिसको हम कभी भी चेंज नहीं कर सकते। देखो जब नई कंपनी आप बनाते हो तो यहाँ देखो एक बिजनेस टाइप का ऑप्शन आता है ना, कि भैया आपका फार्मा का बिजनेस है कि सुपरमार्केट का है कि एफएमसीजी गारमेंट्स का है। अब यहाँ गारमेंट कर दिया, अरे गलती हो गई, फार्मा का है। तो कंपनी बनाने के बाद आप कंपनी में जब मॉडिफाई करने जा रहे हो तो देखो कहीं पर भी बिजनेस टाइप चेंज करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है। देखो कहीं आ रहा है? तो यानी सर अगर हमने कंपनी बनाते समय गलत बिजनेस टाइप सेलेक्ट कर दिया तो हम कंपनी मॉडिफाई नहीं कर सकते, उसे चेंज नहीं, बिल्कुल नहीं, दूसरी कंपनी बनानी पड़ेगी। और दूसरा होता है, दूसरा होता है आपका Financial Year. ये देखो अगर आपने कंपनी बनाते समय गलत Financial Year डाल दिया तो उसको भी मॉडिफाई नहीं कर सकते हो। ओके आगे बढ़े, ठीक ठीक है, टाइप ऑफ बिजनेस बिल्कुल सही, हाँ बिल्कुल सही बात जी। अब हम बात करते हैं आज तीसरे ऑप्शन पे। भैया हमें सॉफ्टवेयर, अब देखो अब समझना, हाँ ये बेसिक्स हैं एकदम। हाँ कर सकते हैं सर, वो जो Financial Year डालेंगे उस Financial Year पे क्रिएट होगा। अभी वो गौरांग जी वो सब अब आएगा, अभी अभी डिस्कशन होगा उस पर। अब इधर देखिए जरा बात को ध्यान से समझिएगा, फिर आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। देखिए एक मिनट, थोड़ा सिस्टम स्लो चल रहा है मेरा, ठीक है।
अभी आ जाएगी, अभी ठीक है सर। अब इधर देखिए, अब मैं पहले आप लोगों को एक चीज बता दूं, आपने क्या क्या सीख लिया। सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना, कि MargERP सॉफ्टवेयर अगर आपको अपने लैपटॉप या पीसी में इंस्टॉल करना है तो कैसे करोगे, वो आपको आ गया। ठीक भाई, सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने के बाद इस सॉफ्टवेयर में करोगे क्या सर? अपने बिजनेस के अकाउंट्स मेंटेन करेंगे, inventory, billing, GST, stock maintain, बिल्कुल। तो आपको क्या काम करना पड़ता है सॉफ्टवेयर बना इंस्टॉल करने के बाद? कंपनी क्रिएट करनी पड़ती है, यानी जिस कंपनी की हमें अकाउंटिंग करनी होती है सबसे पहले वो कंपनी क्रिएट करनी होती है। ये भी सीख लिया आपने, कंपनी बन गई। फिर आपने कहा नहीं सर कंपनी बनाते समय कुछ गलत हो गया तो, तो कंपनी, कंपनी मॉडिफिकेशन, अगर कंपनी बनाने के बाद उसमें कोई गलती हो गई है, जीएसटी नंबर नहीं डाला, एड्रेस गलत डाल दिया या फोन नंबर नहीं डाला, तो वो आप मॉडिफाई कैसे करोगे, ये आपको आ गया। ठीक, इतना पॉइंट क्लियर है, इतना सीख लिया है। अब हम आते हैं अगले पॉइंट पे, जो हमने कंपनी बनाई क्यों है सर, उसमें अकाउंटिंग का काम करने के लिए। तो अगला है कि company select company, company select कैसे करते हैं। चलिए अब हम, अब आज की क्लास इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जैसे मान लीजिए मेरी कंपनी है KPL private limited, KPL India, इस कंपनी में मुझे अकाउंटिंग का काम करना है, मेरी यही फर्म है, इसी कंपनी में daily day to day business में जो भी ट्रांजैक्शन होते हैं उनको रिकॉर्ड करना है। तो जिस भी कंपनी में आपको अकाउंटिंग का काम करना हो उस कंपनी पे कर्सर ले जाइए और एंटर प्रेस करिए। अब जैसे ही देखिए आपने उस कंपनी पे एंटर किया तो आपके सामने कुछ ऑप्शंस ओपन हुए, mark gateway, file maintenance, backup, restore, new financial year, delete financial year, error checking. तो ए बी सी डी ये सारे पॉइंट को आज हम डिस्कस करेंगे। किसी भी कंपनी, देखो जोगी इंटरप्राइजेस में आए, ऊपर देखो लिख के आ रहा है जोगी इंटरप्राइज और ये ऑप्शन आ रहे हैं। तो इन ऑप्शन, आज की हमारी क्लास में हम इन ऑप्शंस को सीखेंगे कि क्या होते हैं, इनका यूज क्या होता है। मेरी स्क्रीन प्रॉपर शो हो रही है आप लोगों को, ये बताइए जरा। तो सभी लोग एक बार चैट में लिख के बताइए, मेरी स्क्रीन प्रॉपर शो हो रही है आप लोगों को? ठीक है। तो आज हम क्या सीखने जा रहे हैं कि अगर हमें किसी कंपनी को सेलेक्ट करना है, किसी कंपनी के अंदर अकाउंटिंग का काम करना है, तो वो कैसे करेंगे। तो भाई मेरी कंपनी है जोगी, सॉरी केपीएल इंडिया लिमिटेड। तो अगर मुझे इस कंपनी में अकाउंटिंग का काम करना है <coughs> तो सबसे पहला काम क्या करेंगे कि जिस कंपनी में हमें अकाउंटिंग का काम करना है उस पर जाएँगे, एंटर। जैसे ही आप एंटर करोगे तो कई ऑप्शंस आ रहे हैं। देखिए ऊपर आपकी कंपनी का नाम लिख के आ रहा है, एक विंडो ओपन हुई है, मार्ग गेटवे, फाइल मेंटेनेंस, बैकअप, ये सब आप सबसे पहले आप बात करते हैं मार्ग गेटवे। तो जैसे ही हम किसी कंपनी पे एंटर करते हैं और पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करते ही आप सॉफ्टवेयर के अंदर चले जाते हो, उस कंपनी के अंदर चले जाते हो। देखो ये देखिए, इसको क्लोज कर दीजिए। ये ये जो स्क्रीन आपके सामने शो हो रही है इसको भी क्लोज कर दीजिए। ये जो स्क्रीन आपके सामने अभी आएगी, दो मिनट, ये देखिए, ये जो स्क्रीन आपके सामने शो हो रही है, इस स्क्रीन को हम बोलते हैं मार्ग गेटवे। ठीक, अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है केपीएल इंडिया प्राइवेट लिमिटेड, यहाँ पे देखिए केपीएल इंडिया लिमिटेड, यानी अब अगर आप यहाँ पे अभी कोई भी काम करोगे तो वो किस कंपनी में शो होगा, केपीएल इंडिया लिमिटेड में। ठीक, एक बार फिर से बाहर जाते हैं, एग्जिट। तो अगर हम पहला ऑप्शन समझ में आ गया, किसी कंपनी के अंदर हमें अगर अकाउंटिंग का काम करना है तो जैसे ही हम उस कंपनी को सेलेक्ट करते हैं, एंटर करते हैं और मार्ग गेटवे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो हम इससे सॉफ्टवेयर के अंदर यानी उस कंपनी के अंदर चले जाएँगे, अकाउंटिंग यानी कंपनी सेलेक्ट हो जाएगी। चैट बॉक्स में लिख के बताओ मार्ग गेटवे का मतलब समझ में आ गया ना आप लोगों को? तो आगे बढ़े, यही करते होंगे आप लोग जनरली, ठीक है ना। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अब सर ये और भी ऑप्शन दिए, इनका क्या यूज होता है? ये अगर मान लो कोई कंपनी हमने जैसे ही एंटर किया तो ये बाकी के ऑप्शन है, इनका क्या यूज है? तो वन बाय वन इनको हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मार्ग गेटवे का मतलब समझ में आ गया सर, इस पे क्लिक करते हैं हम कंपनी के अंदर चले जाएँगे। फाइल मेंटेनेंस थोड़ा रुक के पढ़ाऊँगा, आज ही पढ़ाऊँगा, रुक के पढ़ाऊँगा। अब हम बात करते हैं बैकअप ऑफ Financial Year. ये क्या है सर? जैसे ही मैंने किसी कंपनी पे एंटर किया तो ऑप्शन आ रहा है बैकअप ऑफ Financial Year, इसका क्या यूज होता है सर एक बार बताओगे? चलिए मैं बताता हूं। देखिए क्या होता है बैकअप, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात। बैकअप जैसे ही हम किसी कम, इस कंपनी पे एंटर करें तो एक स्क्रीन आ रही है बैकअप ऑफ Financial Year, ठीक है। ये देखो, तो ये बैकअप क्या होता है इस पे चर्चा करेंगे, थोड़ा लंबा है टॉपिक, ध्यान दीजिएगा। आप सभी लोगों को बैकअप का मतलब मालूम है, बैकअप क्या होता है।
Backup का मतलब क्या होता है कि हम मार्ग सॉफ्टवेयर में जितना भी काम करते हैं, MargERP सॉफ्टवेयर में हमने जितना भी काम किया होगा, तो हम ये चाहते हैं वो मार्ग सॉफ्टवेयर में तो सेव रहे ही रहे, ठीक है ना। MargERP सॉफ्टवेयर में हमने जितना भी काम किया है तो हम ये चाहते हैं कि वो मार्ग सॉफ्टवेयर में सेव रहे, उसके साथ ही साथ, ठीक है ना, उसके साथ ही साथ वो किसी दूसरी जगह पे भी सेव हो जाए, डी ड्राइव में या ई ड्राइव में, ठीक है, ताकि अगर कल को मेरा सॉफ्टवेयर में कोई प्रॉब्लम आती है, कोई डेटा करप्ट होता है, तो मैं जो बैकअप फाइल होगी उससे उसको Restore. Backup का मतलब जैसे व्हाट्सएप आप लोग यूज करते हो, तो भाई आपके फोन में व्हाट्सएप में जितने भी मैसेज फोटो आते हैं उनका गूगल ड्राइव पे बैकअप लेते हो ना, कि कल को अगर फोन चेंज करते हैं, व्हाट्सएप डिलीट हो जाता है या री इंस्टॉल करते हैं, तो हम अपना डाटा Restore कर लेंगे। तो बैकअप का मतलब ये होता है कि MargERP सॉफ्टवेयर में यहाँ पे सॉफ्टवेयर के अंदर जितना भी आपने काम किया है, आप चाहते हो कि उसको हम कहीं दूसरी जगह भी रख लें, पेन ड्राइव में, हार्ड ड्राइव में, डी ड्राइव में, कि भाई अगर मार्ग सॉफ्टवेयर में कोई प्रॉब्लम आए तो हम वापस से डेटा ले आए, तो इसको बोलते हैं बैकअप प्रोसेस। अब MargERP सॉफ्टवेयर ने बैकअप लेने के तीन ऑप्शन दिए हैं, यानी मार्ग सॉफ्टवेयर में तीन टाइप से अपने किए हुए काम का बैकअप ले सकते हो, तीन तरीके, तीनों में से कोई भी तरीका यूज कर सकते हो। तो पहला तरीका है Financial Year Backup, ठीक है। पहला क्या तरीका है? Financial Year Backup, ठीक। Financial Year Backup. दूसरा, मैं तीनों के बारे में बताऊंगा, आईएमपी बैकअप, ठीक, और तीसरा सर्वर बैकअप। यानी मार्ग सॉफ्टवेयर में हम अपने डेटा का इन तीनों तरीके से बैकअप ले सकते हैं। कुछ लोग Financial Year Backup के थ्रू अपना जितना भी काम किया सॉफ्टवेयर में उस बैकअप लेते हैं, कुछ लोग आईएमपी बैकअप के थ्रू बैकअप लेते हैं, इसका कोई फुल फॉर्म नहीं होता है, और कुछ लोग सर्वर बैकअप के थ्रू डेटा का बैकअप लेते हैं। तो सर MargERP सॉफ्टवेयर ने एक ही काम को करने के लिए तीन अलग अलग रास्ते क्यों दिए हैं? यानी मार्ग सॉफ्टवेयर में हम जितना भी काम करेंगे उसका हमें बैकअप लेना है तो हम Financial Year थ्रू इसके ऑप्शन, इस ऑप्शन के थ्रू भी बैकअप ले सकते हैं, इस ऑप्शन के थ्रू भी बैकअप ले सकते हैं, हाँ जी, और इस ऑप्शन के थ्रू भी बैकअप। तो इन तो, तीनों में कुछ ना कुछ तो डिफरेंस होगा ना, हाँ जी है। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं Financial Year Backup. ध्यान से समझना, हाँ, लिखना चाहे तो नोट डाउन कर लीजिएगा, मैंने बोला कॉपी पेन लेके बैठा करिए। Financial Year Backup, अगर हमने MargERP सॉफ्टवेयर में जितना भी काम किया है, अगर हमें उसका बैकअप लेना है, तो अगर हम डेटा का Financial Year Backup के थ्रू बैकअप लेते हैं तो take backup with one company with one financial year, अब हिंदी में लिखवा दूंगा, at one time. मतलब देखो आप लोगों को इतना तो पता है, अकाउंटिंग हमेशा एक साल की की जाती है, ये पता है ना, अकाउंटिंग हमेशा एक साल की की जाती है। तो Financial Year Backup के थ्रू हम एक बार में किसी एक कंपनी के किसी एक Financial Year का ही बैकअप ले सकते हैं। अच्छा सर, एग्जाम्पल देके समझाओ, समझ में नहीं आया। देखो एग्जाम्पल, मान लो आपकी, आप मार्ग सॉफ्टवेयर में दो कम, आपकी दो कंपनियाँ हैं, एक कंपनी का नाम है एबीसी प्राइवेट लिमिटेड, आपकी, आपकी दो फर्में हैं, आप MargERP सॉफ्टवेयर में दोनों फर्म की अकाउंटिंग अलग-अलग करते हो। तो आपकी एक कंपनी है एबीसी प्राइवेट लिमिटेड, जिसमें आपने दो हजार इक्कीस, दो हजार बीस इक्कीस की अकाउंटिंग कर रखी है और दो हजार इक्कीस बाईस की अकाउंटिंग कर रखी है। एक तो कंपनी आपकी ये हुई, और एक आपकी और कंपनी है दूसरे बिजनेस की X Y Z private limited, इसमें आपने 2019-20 का काम कर रखा है, 2020-21 का काम कर रखा है, ठीक। तो आप कहते हो कि नहीं सर, इन दोनों कंपनियों में हमने जितना भी काम किया है सॉफ्टवेयर में तो ये काम रहे, इसके साथ साथ मेरे पास अलग से भी पेन ड्राइव में या हार्ड डिस्क में भी बैकअप हो कि कल को अगर मेरे सॉफ्टवेयर में कोई भी समस्या आती है तो मैं नया सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करूँ पीसी में और उसको डाटा को Restore कर लूँ। तो ध्यान दीजिएगा, ठीक है, ध्यान समझिएगा, बात को ध्यान दीजिएगा। Financial Year Backup के थ्रू हम एक बार में किसी एक कंपनी के किसी एक Financial Year का ही बैकअप ले सकते हैं। यानी मुझे एबीसी में दोनों साल का बैकअप लेना है तो मैं कंपनी सेलेक्ट करूँगा, उसके इस साल को सेलेक्ट करूँगा और एंटर करूँगा, बैकअप हो गया। फिर ध्यान सुनना भी, ये क्वेश्चन पूछूँगा। फिर अगेन इस कंपनी को सेलेक्ट करूँगा, इसके दूसरे साल को सेलेक्ट करूँगा, एंटर करूँगा, इसमें जितना काम होगा उसका बैकअप हो जाएगा। फिर मुझे इसका बैकअप लेना था तो मैंने X Y Z company select की, उसके इस साल को सेलेक्ट किया और उसका बैकअप ले लिया। फिर इसकी इस कंपनी को सेलेक्ट की, यानी सेपरेट सेपरेट अलग अलग बैकअप होता है, अभी करके भी दिखाऊँगा। तो Financial Year Backup के थ्रू क्या है कि सर आप एक बार में किसी एक कंपनी के किसी एक Financial Year का ही बैकअप ले सकते हैं। अच्छा जी, अब मेरा क्वेश्चन ध्यान से सुनना। मान लो आपकी मार्ग सॉफ्टवेयर में, ध्यान सुनना मेरी बात को, हाँ, मान लो मार्ग सॉफ्टवेयर में आपकी, आपने एक कंपनी बनाई।
लकी प्राइवेट लिमिटेड, ये आपकी कंपनी है। इस कंपनी में आपने 10 साल की अकाउंटिंग कर रखी है। तो मैंने आपसे कहा कि लकी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में, इस सॉफ्टवेयर में, इस कंपनी में जितना भी काम किया है उस सब का मुझे बैकअप लेना है। तो अगर किसी कंपनी में आपने 10 साल की अकाउंटिंग कर रखी है और उसका Financial Year Backup के थ्रू आप बैकअप लेने जाओ तो आपको backup process Financial Year backup के थ्रू बैकअप प्रोसेस को कितनी बार फॉलो करना पड़ेगा? चैट बॉक्स में लिख के बताओ फटाफट, अगर समझ में आ गया तो बताइए। अगर किसी कंपनी में आपने 10 साल की अकाउंटिंग की है, 10 Financial Year की अकाउंटिंग की है और हम चाहते हैं उस कंपनी में जितना भी काम किया उसका बैकअप हो जाए, तो Financial Year Backup के थ्रू अगर बैकअप लेने जाओगे तो कितनी बार बैकअप लेना पड़ेगा? वेरी नहीं Abhijeet sir, Abhijeet sir Financial Year backup की बात हो रही है। अब देखिए कंपनी में 10 साल की अकाउंटिंग, 10 Financial Year है, तो अभी हमने यही तो सिखाया। बिल्कुल सही अभिषेक, गौरांग, नंदनी, पप्पू, अतुल, कौशल, सबने सही बताया। जहीर खान, नहीं उमेश जी 3 बार नहीं, 10 साल की अकाउंटिंग की है, बिल्कुल जिन्होंने 10 बताया बिल्कुल सही है। हाँ, तो अगर हमने किसी कंपनी में, अब सिंपल सी बात है ना, यहाँ पे लाइन से 10 साल होंगे, जैसे मान लो, तो Financial Year Backup में क्या होता है कि एक बार में एक कंपनी के एक Financial Year का ही बैकअप ले सकते हैं। तो अगर एक कंपनी में 10 Financial Year है, दसों साल का बैकअप लेना है, तो आपको Financial Year Backup के थ्रू बैकअप लेने जाएँगे तो 10 बार बैकअप प्रोसेस को फॉलो करना पड़ेगा। समझ में आई बात? अच्छा, अब भाई इस पे जो थे, इस पे गौरांग जी गुस्सा हो गए, कहना है सर इतनी मेहनत कौन करे, ऐसा नहीं हो सकता है कि एक ही साथ बैकअप हो जाए, एक ही बार में बैकअप हो जाए। जैसे मान लीजिए अभी मेरी दो कंपनी है, तो एक कंपनी में मैंने 2 साल की अकाउंटिंग की है और एक कंपनी में मैंने 2 साल की अकाउंटिंग की है। तो अगर हम Financial Year Backup के थ्रू बैकअप लेने जाएं तो पहले ये कंपनी सेलेक्ट करेंगे, इसके दोनों साल का बैकअप लेंगे, फिर ये कंपनी सेलेक्ट करेंगे, इसके दोनों साल का। कुछ ऐसा तरीका नहीं है कि एक ही बार में मल्टीपल कंपनीज और उनके मल्टीपल Financial Year का बैकअप हो जाए। मुझे बार बार कंपनी ना सेलेक्ट, एक ही बार में। तो Financial Year Backup के थ्रू तो भैया संभव नहीं है। Financial Year Backup के थ्रू तो आपको एक बार में एक कंपनी के एक फाइनेंशियल का, एक Financial Year का ही बैकअप लेना पड़ेगा। लेकिन इसमें समस्या क्या है कि मल्टीपल कंपनियों का एक साथ बैकअप नहीं हो रहा है या मल्टीपल Financial Year का एक साथ बैकअप नहीं हो रहा है। तो मार्ग सॉफ्टवेयर ने एक दूसरा बैकअप प्रोसेस दिया, आईएमपी बैकअप। जो समस्या Financial Year Backup में थी उसको यहां से दूर किया गया। Take backup with one company, sorry with multiple companies with at one time. Take backup, take backup with multiple companies with multiple financial year at one time. यानी आईएमपी बैकअप के द्वारा आप एक ही बार में कई सारी कंपनी और उनके कई सारे Financial Year का एक साथ बैकअप ले सकते हो। तो समझ में नहीं आया, इधर देखिए, मान लीजिए आपकी दो कंपनियाँ हैं, ठीक, मान लीजिए आपकी दो कंपनियाँ हैं, एक कंपनी है एबीसी प्राइवेट लिमिटेड, एक कंपनी है एक्सवाईजेड लिमिटेड। इसमें दो साल की का, काम किया है, इसमें भी दो साल का काम किया है। आप चाहते हो दोनों कंपनियों में मैंने जितना भी काम किया उसका बैकअप हो जाए, तो आईएमपी बैकअप के द्वारा, अब जब Financial Backup में तो चार बार बैकअप लेना पड़ता, लेकिन आईएमपी बैकअप के द्वारा आप एक ही बार में मल्टीपल कंपनीज और उनके मल्टीपल Financial Year का एक साथ बैकअप ले सकते हो। सर वो कैसे, मैं यहाँ रफली दिखा रहा हूँ। जब आप आईएमपी बैकअप से बैकअप लेने जाओगे तो सॉफ्टवेयर बस आपसे पूछेगा, टिक कराएगा ऐसे, इस साल का बैक, इस, इस कंपनी का बैकअप लेना, हमने कहा कौन कौन से साल का लेना है, सिर्फ टिक करना है। टिक करके बताओगे इस साल का लेना है, इस साल का भी लेना है, इस कंप, ऐसे टिक, बिल्कुल ऐसे ही होता है, ऐसे ही सेलेक्ट करना होता है। और जैसे ही सेलेक्ट करने के बाद आप एंटर करोगे तो जितनी कंपनी और उनके जितने Financial Year आपने सेलेक्ट किए होंगे उन सबका एक साथ बैकअप हो जाएगा। तो major difference financial year backup और आईएमपी बैकअप में यह है कि Financial Year Backup में एक बार में किसी एक कंपनी के किसी एक Financial Year का बैकअप ले सकते हो और आईएमपी बैकअप में एक साथ मल्टीपल कंपनी और उनके मल्टीपल Financial Year का बैकअप ले सकते हो। फटाफट चैट बॉक्स में लिख के बताओ, समझ में आया, क्लियर है ये? आगे बढ़े, ठीक। तो अब कुछ लोग कहेंगे तो ये वाला तो बढ़िया है आईएमपी बैकअप, कुछ लोग कहेंगे फाइन, देखो ये लोगों के ऊपर डिपेंड है। कुछ लोग कहते हैं हम अपने हर साल का अलग अलग बैकअप लेना चाहते हैं तो उनका Financial Year Backup ऑप्शन अच्छा है। कुछ लोग कहते हैं नहीं मेरा जितना भी काम है उसका एक ही जगह बैकअप हो, तो उनके लिए आईएमपी बैकअप अच्छा है। अब हम बात करते हैं, तीसरा बैकअप है server backup. Server backup is, this is auto backup, ठीक है। ऑटो बैकअप मतलब सर्वर, अभी मैं दिखा भी दूँगा, सर्वर बैकअप में कुछ नहीं होता है, आपको सॉफ्टवेयर को सिर्फ ड्राइव बतानी पड़ती है कि MargERP सॉफ्टवेयर में आपने जितना भी काम किया है कंपनी में उसका बैकअप आपको कहाँ लेना है, ठीक, और यानी उसका डी ड्राइव में लेना है आपको, या ई ड्राइव में, वो बता देंगे, ठीक। और उसके अलावा आपको टाइम बताना होता है। भाई ड्राइंग मत करिए, मैं रिमूव कर दूंगा मीटिंग से, ठीक है। एक तो पाथ बताना पड़ता है, एक अभी मैं दिखा देता हूँ टाइम कि भाई हर साठ मिनट बाद मैं मार्क सॉफ्टवेयर में जो भी काम करूं उसका बैकअप हो जाए, ठीक। तो सर्वर बैकअप, ऑटो बैकअप होता है। तो आपको ये तो समझ में आ गया होगा कि मार्क सॉफ्टवेयर में हम अपने जो भी काम करते हैं उसके बैकअप को तीन तरीके से डेटा का बैकअप ले सकते हैं। Financial Year के थ्रू भी आप अपने डेटा का बैकअप ले सकते हो, आईएमपी बैकअप के थ्रू भी आप अपने डेटा का बैकअप ले सकते हो, और सर्वर बैकअप के थ्रू भी आप अपने डेटा का बैकअप ले सकते हो। इतना क्लियर है? अब वो आपकी चॉइस है, ठीक है। फाइनेंशियल से लेना है, आईएमपी से लेना है, सर्वर से लेना है। अब हम आते हैं सॉफ्टवेयर में। तो अभी मैं केवल आपको Financial Year Backup लेना सिखाऊंगा, आईएमपी बैकअप नहीं सिखाऊंगा, सर्वर बैकअप नहीं सिखाऊंगा। क्यों सर? तो सिखाना नहीं था तो पढ़ाया क्यों आईएमपी बैकअप और सर्वर? एक्चुअली का स्टार्टिंग पॉइंट है, तो सिर्फ Financial Year Backup बताऊंगा, लेकिन आपके पास जानकारी है कि Financial Year Backup के अलावा भी और टाइप के बैकअप होते हैं, उनका क्या यूटिलाइजेशन, बस आपको ये नहीं पता कैसे लेना है, ठीक। तो हम यहाँ पे देखिए, मान लीजिए मेरी केपीएल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, हम चाहते हैं इस कंपनी में मैंने जितना भी काम किया हो उसका बैकअप हो जाए, तो इस पे एंटर करिए। और ये जो ऑप्शन दिया है सी, अगर आपको अपनी कंपनी में जितना भी आप काम करते हो अगर उसका आपको बैकअप रखना है तो उसके लिए आप उस कंपनी को सेलेक्ट करेंगे, फिर कहाँ जाएंगे, backup of financial year, enter करेंगे। अभी देखो इस कंपनी में एक ही साल है, बाईस तेईस, अगर यहाँ चार पांच साल होते हैं लाइन से Financial Year आ रहे होते हैं। जिस साल का बैकअप लेना है उस पर एंटर करिए, ठीक। अभी देखिए बैकअप जो हमारा सेव होगा वो कहाँ होगा, ई ड्राइव में गौरव फोल्डर के अंदर। हम कहते हैं नहीं सर हमें डी ड्राइव में बैकअप लेना है या एफ, ये लोकेशन चेंज करनी है, तो क्या करना पड़ेगा, एफ टेन, यही एफ टेन करिए। एक मिनट, जैसे ही आप एफ टेन करोगे तो देखो आपसे डायरेक्टरी पूछा, हमने कहा डी ड्राइव में लेना है। डी ड्राइव में कहा, अमजद के अंदर, अमजद, अमजद फोल्डर में ये सेलेक्ट किया और ओके कर देखो पाथ चेंज हो गया। डी, अब जो भी आपका ये इस कंपनी में जितना भी काम किया है इसका बैकअप फाइल डी ड्राइव में अमजद फोल्डर के अंदर सेव हो जाएगा। और फाइल का नाम क्या होगा, ये देखिए के I P L, ठीक, एंटर एंटर। आप गूगल ड्राइव पे भी बैकअप ले सकते हो, अपनी ईमेल आईडी पे, वो आगे बताएंगे। एंटर।
वेट कर लीजिए। ये देखो देखो यहाँ पे बता भी दिया कि 17 जनवरी 2023 तक इस कंपनी में जितना काम किया था उसका बैकअप हो गया। सर एक बार दिखाओगे बैकअप हुआ भी नहीं तो दिखा देते हैं। एक मिनट, अब मैं अपनी डी ड्राइव ओपन कर रहा हूँ और उसमें अमजद फोल्डर ओपन करूँगा और आपको दिखाऊँगा कि बैकअप हुआ या नहीं हुआ। एक मिनट, ये देखिए डी ड्राइव, ये देखो अमजद फोल्डर है ना, इस पे क्लिक किया। अब ये देखो, ये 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 वाली फाइल देखो, पढ़ो, केपीएल यही था ना आपका, के I P L, K P L company का ये बैकअप फाइल यहाँ पे, ये यहाँ से ओपन नहीं होगी, एमबीके फाइल में होती है, ये यहाँ से ओपन नहीं होगी, ये वापस सॉफ्टवेयर में Restore करेंगे। तो बैकअप कैसे लेते हैं समझ में आ गया। अगर हमने अपने सॉफ्टवेयर में कोई काम किया है और किसी कंपनी में हम चाहते हैं उसमें जितना काम किया उसका बैकअप लेना हो, तो Financial Year Backup, तो सिंपल आपको क्या करना है, जिस कंपनी का बैकअप लेना है उस पर एंटर करेंगे, बैकअप ऑफ Financial Year में जाएँगे, उस कंपनी में मल्टीपल Financial Year है तो जिस Financial Year का बैकअप, बैकअप लेना उस पर कर्सर लेके जाएँगे, एंटर करेंगे। और अगर आपको अपना पाथ चेंज करना है तो एफ टेन करके E drive, F drive select कर सकते हो और देन एंटर एंटर कर दो, बाकी यहाँ कुछ नहीं करना, एंटर कर दो, आपका बैकअप हो जाएगा। इतना पॉइंट क्लियर हुआ? चैट बॉक्स में लिख के बताइए, इतना पॉइंट क्लियर है आप लोगों को? फटाफट बताइए तो आगे बढ़े। जो, और जो चीज पढ़ा रहे हैं इसका एक बार प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा, ठीक है ना। अच्छा आगे बढ़ते हैं, ठीक। अब हम बात करते हैं, तो हमें कंपनी सिलेक्शन के टाइम पे मार्ग गेटवे का मतलब समझ में आ गया। सर इस पे क्लिक करते हैं हम कंपनी के अंदर चले जाएँगे, बैकअप समझ में आ गया। अब हम बात करते हैं Restore बैकअप, तो दो मिनट रुक के बताते हैं इसको, Restore बैकअप। वैसे आपको पता है कि अगर मान लो हमने नया सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया, अब हमारी, हमें अपना डेटा वापस मार्ग में लाना है तो Restore बैकअप के थ्रू ला सकते हैं, बट इसको रुक के बताते हैं। ये देखिए यहाँ दिया हुआ है डिलीट Financial Year, ठीक है ना। ये डिलीट Financial Year क्या होता है, देखो दो वर्ड होते हैं, ध्यान से समझना बात को। हाँ, एक होता है, ये ध्यान समझिएगा, जब हम कंपनी सेलेक्ट कर रहे हैं तो वहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है डिलीट ईयर, और कई जगह कई अदर सॉफ्टवेयर में आपको एक वर्ड मिल जाएगा, वो आपने सुना भी होगा, डिलीट कंपनी।
ठीक, तो डिलीट कम, हमारे सॉफ्टवेयर में डिलीट कंपनी वर्ड नहीं है, डिलीट Financial Year है। ठीक है, अब मैं आपको डिलीट कंपनी जो ऑप्शन होता है ना, कभी भी ये यूज नहीं किया जाता है, नॉट यूज। ठीक है, कभी भी ये यूज नहीं किया जाता। क्यों नहीं यूज किया जाता मैं बताता हूं। जैसे मान लो आपकी एक कंपनी है एबीसी प्राइवेट लिमिटेड, ठीक, इसमें आपने 2018, 19, 2019, 20, 2020, 21, 2021, 22 की अकाउंटिंग कर रखी है। आपने इस कंपनी में चार साल की अकाउंटिंग कर रखी है। तो अगर आप इस कंपनी को डिलीट करोगे तो मालूम है क्या होगा, ये चारों साल का डेटा डिलीट हो जाएगा। अगर आप समझ में आई बात, डिलीट कंपनी का मतलब ये होता है कि मान लीजिए अगर आपने एक कंपनी में चार साल की अकाउंटिंग की है, मान लीजिए अगर आपने एक कंपनी में चार साल की अकाउंटिंग की है और अगर आप उस कंपनी को डिलीट करते हो तो सारा का सारा डेटा डिलीट हो जाएगा। अब मुझे एक चीज बताओ, क्या कोई ऐसा चाहेगा? ये बताइए आप मुझे बताओ, कोई ऐसा चाहेगा? भाई अगर आपने बीस साल की अकाउंटिंग की, आप अपनी कंपनी क्यों डिलीट करना चाहोगे? तो ये तो बेकार ऑप्शन है। अब आते हैं डिलीट कंपनी क्या होता है। Delete company, sorry delete financial year क्या होता है। डिलीट Financial Year का मतलब ये है कि आप कंपनी नहीं डिलीट करोगे, उसके किसी Financial Year को डिलीट करोगे। तो सर Financial Year क्यों डिलीट करेंगे, बताते हैं। तो यहाँ पे देखिए, अब मैं एक बार फिर से कर रहा हूं, इधर देखिए। तो डिलीट कंपनी का मतलब ये हुआ कि अगर आप कम, उस, उस कंपनी में आपने पांच साल की अकाउंटिंग की है, कंपनी डिलीट करते हो तो पूरा का पूरा डेटा डिलीट हो जाएगा, जो कि नहीं यूज किया जाता है। डिलीट Financial Year का मतलब है कि आप इस कंपनी के किसी Financial Year को डिलीट करना चाहते हो कि भाई हम अट्ठारह उन्नीस का डेटा डिलीट करना चाहते हैं इस कंपनी से। सर तो Financial Year क्यों डिलीट करेंगे, इतनी मेहनत से अकाउंटिंग की, कर सकते हैं। कैसे, मैं बताता हूँ। जैसे मान लीजिए कि अभिषेक जी हैं, अभिषेक जी कहते हैं कि सर मेरा सॉफ्टवेयर स्लो चल रहा है, हमने कहा लो ऑनलाइन दिखा दो सर। अब मैंने देखा कि अभिषेक जी सिंस 2000 से मार्ग यूज कर रहे हैं, सन 2000 से। तो अभी तक उनके यहाँ पे कितने Financial Year क्रिएट होंगे उनकी कंपनी में, ऑलमोस्ट 22 Financial Year की उन्होंने अकाउंट डेटा होगा उनके सॉफ्टवेयर में, 22 साल का होगा ना, 2000, 2001, 2001, 2, 2, 3, 22 साल का डेटा होगा। तो हमने कहा कि अभिषेक जी ये 22 साल का डेटा आपने सॉफ्टवेयर में क्यों रखा, इसकी तो इतनी जरूरत है भी नहीं। एक काम करिए आप इसमें से 2000 से 2010 तक के Financial Year के डेटा को आप डिलीट कर दीजिए और इसका बैकअप रख लीजिए। अगर भविष्य में कभी रिक्वायरमेंट पड़ती है तो वापस सॉफ्टवेयर में डेटा Restore कर लीजिएगा। तो Financial Year डिलीट किया जा सकता है, लेकिन कम तो हमारा Financial Year डिलीट का ऑप्शन का मतलब है कि हम उस कंपनी को नहीं डिलीट कर रहे हैं, उसके किसी Financial Year को डिलीट कर रहे हैं। तो आइए देखते हैं डिलीट Financial Year कैसे होता है, इस पॉइंट को हम यहाँ डिस्कस करते हैं। ठीक है, इधर देखिए, एक मिनट समय दीजिएगा मुझे, मैं एक साल क्रिएट कर रहा हूँ, एक मिनट। हाँ <clears throat> ठीक है, इधर देखिए, जैसे केपीएल में अभी कितनी कंपनी की अकाउंटिंग है, दो साल की, बाईस तेईस और तेईस चौबीस। अब हम चाहते हैं इसके इस साल को डिलीट करना चाहते हैं कि 2022-23 का डेटा यहाँ से डिलीट हो जाए, केवल तेईस चौबीस का रहे। तो अगर आप किसी कंपनी के किसी Financial Year को डिलीट करना चाहते हो तो एंटर करिए, डिलीट Financial Year पे जाइए, एंटर, किस साल को डिलीट करना है, हमने कहा बाईस तेईस को, उस साल पे एंटर करिए। अब एक चीज जरा नोट करिएगा, ये बड़ा अच्छा ऑप्शन है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, डिलीट Financial Year. जैसे इसके अंदर जा रहे हैं, हमने कहा इस कंपनी के किसी Financial Year को डिलीट करना है, तो एंटर, कंपनी सेलेक्ट की, डिलीट Financial Year पे एंटर करेंगे, जिस साल को डिलीट करना है कर्सर वहां ले जाएंगे। अब ये देखिए ऊपर पढ़िए क्या लिखा है, बैकअप एंड डिलीट। तो मार्ग सॉफ्टवेयर ने एक बड़ा बढ़िया ऑप्शन दिया है कि अगर आप कंपनी के किसी Financial Year को डिलीट करने जा रहे हैं, अगर आप कंपनी के किसी Financial Year को डिलीट करने जा रहे हैं तो सॉफ्टवेयर विदाउट बैकअप लिए डेटा को डिलीट नहीं करने देगा। देखिए जैसे ही मैं एंटर कर रहा हूं तो सॉफ्टवेयर पहले पूछ रहा है बैकअप बिफोर डिलीट, यानी डेटा को डिलीट करने से पहले बैकअप लीजिए। जब तक आप बैकअप नहीं लोगे हम इस Financial Year को सॉफ्टवेयर से डिलीट नहीं करने देंगे। अब यहाँ पे आपका क्वेश्चन है कि सर मान लो हम पहले ही इस कंपनी का बैकअप ले चुके हैं, उसके बाद हम उस Financial Year को डिलीट करने जाएं तो भी क्या सॉफ्टवेयर हमसे, मान लो हमने इस साल का Financial Year Backup के थ्रू बैकअप ले रखा है, उसके बाद इस साल को डिलीट करने जा रहे हैं, तो क्या तब भी सॉफ्टवेयर हमसे पूछेगा? जी बिल्कुल। सॉफ्टवेयर को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि जो Financial Year आप डिलीट करने जा रहे हो उसका आपने बैकअप लिया हुआ है या नहीं लिया हुआ है। सॉफ्टवेयर सीधे कहता है लिया हो तो भी अच्छा है, ना लिया हो तो भी अच्छा है, हम तो भाई विदाउट बैकअप लिए डेटा को डिलीट नहीं करने देते। तो जैसे ही आप एंटर करोगे तो डिलीट नहीं मांग रहा है, देखो मैसेज आ रहा है डिलीट कर, डिलीट नहीं आ रहा, बैकअप बिफोर डिलीशन कह रहा है पहले डिलीट करने से पहले बैकअप लो, तो हम बैकअप ले लेते हैं।
एंटर। जैसे ही डिलीट बैकअप का प्रोसेस कंप्लीट हुआ, देखिए जैसे ही आपका बैकअप कंप्लीट हो गया, लिख के आ रहा है are you sure, type delete, यहाँ डिलीट लिख दो, D E L E T, enter. अब देखो बाईस तेईस डिलीट हो गया। अब हुआ क्या कि भाई गौरांग सर कहने लगे सर होता नहीं है, बट एक बार के लिए मेरी बात मान लो। हमने कहा बताइए। गौरांग जी कहते सर मुझे एक कंपनी डिलीट करनी है। हमने कहा डिलीट क्यों करेंगे जब आप अकाउंटिंग कह रहे हैं, मान लीजिए डिलीट करनी, क्या करें? तो मार्क सॉफ्टवेयर में डिलीट कंपनी का तो प्रोसेस है नहीं, लेकिन गौरांग जी कहते हैं कि मुझे एक कंपनी डिलीट करनी, कोई तरीका है? है। अगर किसी कंपनी में केवल एक Financial Year है और उस Financial Year को आप डिलीट कर दोगे तो कंपनी ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगी। गौरव, गौरांग जी कहते हैं एक बार डिलीट करके दिखाओ। तो देखो अब इस कंपनी में कितना Financial Year है, केवल एक। तो अगर उस Financial Year को आप डिलीट कर देते हो तो कंपनी ऑटोमेटिक डिलीट हो जाती है। देखो एंटर, तो बैकअप के लिए पूछेगा, हमने कह दिया डी ड्राइव में अजय फोल्डर के अंदर बैकअप लेंगे। जैसे ही बैकअप हो गया तो हमने डिलीट टाइप करना है, ठीक, एंटर करते हैं। <clears throat> ढूंढो केपीएल कंपनी है, है ही नहीं। देखो के प्रेस करने पे आ ही नहीं रहा कुछ, देख लो पूरा दिखा दे रहा हूँ। पॉइंट क्लियर है, इतना समझ में आया सर? तो, तो कंपनी डिलीट हो गई, अगर उसका डेटा वापस सॉफ्टवेयर में लाना तो कैसे लाएं? तो आपके पास ऑलरेडी बैकअप है, डी ड्राइव में अजय फोल्डर में आपने डेटा का बैकअप दे रखा है। तो अगला पॉइंट आता है कि अगर किसी कंपनी के डेटा को वापस मार्क सॉफ्टवेयर में लाना है तो कैसे लाएं, ठीक। अब तो हम कहीं पे सॉफ्टवेयर में लिस्ट ऑफ कंपनी पे कहीं पे भी रह के एंटर करिए, किया, यहाँ देखो एक आ रहा है Restore बैकअप। अब यहाँ एक बात को ध्यान दीजिएगा, हमने आपको सिखाया कि मार्क सॉफ्टवेयर में आप तीन तरीके से डेटा का बैकअप ले सकते हो, यानी मार्क सॉफ्टवेयर में जितना भी आपने काम किया है उसके डेटा का बैकअप आप तीन तरीके से ले सकते हो। Number one financial year backup, यानी मार्क सॉफ्टवेयर में जितना काम किया है उसका Financial Year Backup के थ्रू आप बैकअप ले सकते हो। नंबर टू आईएमपी बैकअप, इस कंपनी में जितना काम किया उसका आईएमपी बैकअप से उसके डेटा का बैकअप ले सकते हो। और नंबर थ्री सर्वर बैकअप। तो जब हम Restore की बात करते हैं यहाँ पे Restore बैकअप, तो यहाँ से केवल Financial Year Backup ही Restore हो सकता है। अगर आपने अपने डेटा का आईएमपी बैकअप ले रखा है तो उसको यहाँ से Restore नहीं करा सकते। अगर आपने अपने डेटा का सर्वर बैकअप ले रखा है तो उसको भी यहाँ से Restore नहीं करा सकते। यहाँ से केवल आईएमपी बैकअप होगा, सॉरी Financial Year Backup होगा। तो इस पे एंटर किया, Restore फ्रॉम फ़ाइल या मार्क सर्वर, ठीक। तो हमने कहा Restore फ्रॉम फ़ाइल, एंटर। अब आपने कहाँ रखा है बैकअप? डी ड्राइव में। डायरेक्टरी से सर्च कराओ, डी ड्राइव। डी ड्राइव में कहाँ था? अजय फोल्डर में। सेलेक्ट करो, ये देखो। अब सर हमारे कंपनी में तो दो साल थे, हमको कैसे पता चलेगा ये दो फाइलों में किस साल में किसका? ये देखो यार ध्यान से पढ़ना, ये डेट पढ़ना, डेट लिखी हुई है zero one zero four twenty three, इकतीस मार्च चौबीस, यानी इसमें तेईस चौबीस का डेटा इस वाली फाइल में, और इस वाली फाइल में अप्रैल बाईस मार्च। तो हमने कहा पहले बाईस तेईस का लेना है, तो उस पर कलेक्ट किया, उस पर सेलेक्ट कर लीजिए और सेलेक्ट पे क्लिक करिए, Restore. दो मिनट दीजिएगा, ठीक है। चेक करिए, केपीएल इंडिया प्राइवेट लिमिटेड आ गई ना कंपनी, देखो सॉरी केपीएल लिमिटेड थी ना, यही थी शायद, यही थी बाईस, ठीक। तो सर इसके दूसरे साल का भी लाना है, फिर से इस पे एंटर करो, कहीं पे भी enter, restore, restore from file, ये है तेईस चौबीस, इस पे क्लिक किया, सेलेक्ट, Restore कर दो। अब देखिए, अब इसमें दोनों साल का डेटा आ गया होगा, ये देखिए बाईस तेईस तेईस चौबीस। तो Financial Year के थ्रू आप अपने डेटा का बैकअप कैसे लोगे और उसको कैसे Restore कराओगे, ये क्लियर है, समझ में आया आप लोगों को? किसी को डाउट हो तो बताइए। सिंपल है, यहाँ से आप बैकअप लोगे, यहाँ से Restore करा दोगे और यहाँ से Financial Year आपको डिलीट करना है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, एक बार फिर से बता देते हैं, कुछ नहीं करना है। मान लो हमने कहा इस कंपनी में जितना भी काम किया उसका बैकअप लेना है, एंटर किया, बैकअप में गए, हमने कहा इस साल का बैकअप लेना है, एंटर, अजय में एंटर कर दो। अगर पाथ चेंज करना है एफ टेन से चेंज करके डी ड्राइव ई ड्राइव वो सेलेक्ट कर लो, ये बैकअप हो गया, ठीक। तेईस चौबीस का लेना है, एंटर, एफ टेन से चेंज कर दो, बैकअप हो गया। अब हमने कहा कि नहीं, अविनाश जी कहते अविनाश जी कहते हैं कि सर मुझे कंपनी डिलीट करनी है, एंटर। तो हमने बोला हमारे कंपनी नहीं डिलीट हो सकती है, उसके Financial Year डिलीट हो सकते हैं। तो डिलीट Financial Year में गए, हमने कहा इस साल को डिलीट करना है, बाईस तेईस को, एंटर। पहले वो बैकअप पूछेगा, विदाउट बैकअप लिए डिलीट नहीं करने देगा, ऑलरेडी हुआ है तो भी पूछेगा।
जैसे ही वो बैकअप प्रोसेस को फॉलो करेगा तब वो बोलेगा अच्छा डिलीट कर दो। ठीक, देखो वो साल डिलीट हो गया इसका। दूसरा भी डिलीट करना है, एंटर, बैकअप पहले ले लो, वो विदाउट एक, एक, एक तरीके से समझ लो बीच में वो डिवाइडर है, हम पहले बैकअप लो तब डिलीट करने देंगे। ठीक, अब देखो KPL India private limited company नहीं आ रही, अब वापस लाना है, कहीं पे भी रह के एंटर करो, Restore में जाओ तो पूछ Restore फ्रॉम फाइल, तो सॉफ्टवेयर पूछा आपका बैकअप है कहाँ, तो यहाँ से डायरेक्टरी सेलेक्ट करो, हमने कहाँ सेलेक्ट किया था, अभी बताया था डी ड्राइव में अजय सेलेक्ट किया तो आपका बैकअप फाइल आ जाएगा। अब मैंने पहचानने का तरीका बताया था, ये एक ही बार कई बार बैकअप नहीं है ना, इसलिए वही फाइल आ रही है। यहाँ से पहचानो, इसमें तेईस चौबीस का डेटा है, इसमें बाईस तेईस का, बाईस तेईस, ये देखो ये बाईस तेईस है, सेलेक्ट कर लिया, Restore, ठीक। अब उसके बाद देखो एंटर, फिर हम Restore करने दूसरे साल को, तो यहाँ पे गए Restore फ्रॉम फाइल तेईस चौबीस का। अविनाश अब समझ में आ गया आपको। अब देखो इसमें दोनों साल और जितना काम किया वो सारा आ जाएगा। अब क्लियर है सभी लोगों को? तो हमें मार्ग गेटवे समझ में आ गया क्या यूज होता है, बैकअप आ गया, Restore आ गया, डिलीट आ गया। अब हम बात करते हैं न्यू Financial Year. ठीक है, एक मिनट देना, एक मिनट। हाँ, ये पूरा टॉपिक आज नहीं कंप्लीट हो पाएगा क्योंकि कुछ एडवांस चीजें भी बतानी है इसमें, तो बाकी कल बताएंगे। ठीक है, इधर देखिए न्यू फाइनेंस, मान लो इस कम, ये, ये जो कंपनी है जिसमें आप 2022-23 की अकाउंटिंग कर रहे हो, एक अप्रैल 2022 से 31 मार्च 2023 की अकाउंटिंग कर रहे हो। आज मान लो आपका 31 मार्च 2023 है, तो कल से कौन सा दिन लग जाएगा, 1 अप्रैल, नया साल आ गया। तो नए साल की अकाउंटिंग के लिए नया, नया न्यू Financial Year क्रिएट करना होगा ना। तो देखिए कि अगर हमें किसी कंपनी में न्यू Financial Year क्रिएट करना है, क्योंकि अकाउंट का रूल है कि हमेशा अकाउंट्स एक साल के मेंटेन होते हैं, और उस साल को आप लोगों को पता है किस नाम से जाना जाता है, Financial Year के नाम से जाना जाता है। तो मान लो किसी कंपनी में अगर आपको अब न्यू Financial Year की अकाउंटिंग करनी है तो नया Financial Year क्रिएट करना होता है। तो उस कंपनी को सेलेक्ट करिए और यहाँ देखिए एक ऑप्शन दिया है न्यू Financial Year. यहाँ से हम किसी भी कंपनी में न्यू Financial Year क्रिएट कर सकते हैं। तो जैसे ही हम इस पे एंटर करेंगे तो हमें कुछ नहीं करना, सॉफ्टवेयर बता रहा है कि आपका पुराना साल चल रहा है एक अप्रैल 2022 इकतीस मार्च 2023। हमने कहा जी सर। कह रहे नया साल जो सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिक क्रिएट करेगा वो एक अप्रैल तेईस से इकतीस, हमने कहा यही होगा ही, आपको एक्सेप्ट है? हमने कहा जी। नहीं है तो कैंसिल कर दो, एक्सेप्ट। सॉफ्टवेयर एक वार्निंग दे रहा है कि you are going to create new books of account तेईस टू चौबीस। हाँ भाई अब तेईस चौबीस की अकाउंटिंग करनी है, बाईस तेईस की तो हो गई। शैल आई प्रोसीड? यस। ये वाला पॉइंट कल समझाना है मुझे आपको। तो देखिए मैंने आप लोगों को सिखाया था कि अकाउंट्स में यहाँ पे वो काम आएगा जो सिखाया था। अकाउंट्स में चार चीजें होती हैं, इनकम, एक्सपेंस, एसेट्स, लाइबिलिटीज। ये चार चीज, इन्हीं चार चीजों पे अकाउंट डिपेंड है, ठीक है, इन्हीं चार चीजों पे अकाउंटिंग डिपेंड होती है, ठीक। तो ये अभी मैं फिर अभी आप लोग कॉपी में सिर्फ नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए, ये सभी लोग नोट कर लीजिए जो मैं पढ़ा रहा हूँ, कल इसको समझाऊँगा अच्छी तरीके, इसमें पंद्रह मिनट लगेगा, ठीक है, क्योंकि इसमें मैं आपको पहले बता दूँ बहुत से लोग इसमें अभी आने वाला नया Financial Year दो महीने बाद, तो आपके बहुत काम की चीज है, अभिषेक जी, कौशल जी, ठीक है ना, तो आपको किसी से पूछना नहीं पड़ेगा, तो जो नई नई चीजें होती हैं वो ही बता देंगे। नोट करिए, जब हम एक Financial Year से, जब हम एक Financial Year से दूसरे Financial Year में जाते हैं, जब हम एक Financial Year से दूसरे Financial Year में जाते हैं तो केवल एसेट्स और लाइबिलिटी, तो केवल एसेट्स और लाइबिलिटी। जब हम एक Financial Year से दूसरे Financial Year में जाते हैं तो केवल एसेट्स और लाइबिलिटी के लेजर का क्लोजिंग बैलेंस, कल प्रैक्टिकल करके दिखाऊँगा। जब हम एक Financial Year से दूसरे Financial Year में जाते हैं तो केवल एसेट्स और लाइबिलिटी के लेजर का क्लोजिंग बैलेंस अगले साल कैरी फॉरवर्ड होता है, यानी इस साल का क्लोजिंग अगले साल ओपनिंग बन जाएगा। जब हम एक Financial Year से दूसरे Financial Year में जाते हैं तो केवल, जब हम एक Financial Year से दूसरे Financial Year में जाते हैं तो केवल एसेट्स और लाइबिलिटी के लेजर का क्लोजिंग बैलेंस ही अगले साल कैरी फॉरवर्ड होता है, इनकम और एक्सपेंस का नहीं होता है। नोट कर लीजिए।
जब हम एक Financial Year से दूसरे Financial Year में जाते हैं तो केवल एसेट्स और लाइबिलिटी के लेजर का ही क्लोजिंग बैलेंस अगले साल कैरी फॉरवर्ड होता है, इनकम और एक्सपेंस का नहीं होता है। ठीक है, नोट कर लिया? ये वाला पॉइंट मैं कल आपको सिखाऊँगा। ठीक है, तो आज हम इतना ही रखते हैं। ठीक है, बाकी हम लोग कल डिस्कस करेंगे। तो ये कल की क्लास मिस मत करिएगा और टाइम पे सब लोग कनेक्ट करिएगा तीन बजे। तो ये Financial Year कैसे मैनेज होता है, एक साल का क्लोजिंग बैलेंस अगले साल लेजर का ओपनिंग कैसे कन्वर्ट होता है, अगर सर मान लो अगले साल काम कर रहे हैं, पिछले साल में कुछ चेंजेस करते हैं तो उसका इम्पैक्ट अगले साल कैसे पड़ेगा, वो सारी चीजें हम कल करके आपको सिखाएँगे। ठीक है, तो आज हम इतना ही रखते हैं। Thank you very much. कल हम लोग ज्वाइन करेंगे तीन बजे, और तीन बजे करेक्ट ज्वाइन हो जाइएगा तो आगे का हम लोग पॉइंट डिस्कस करेंगे। ठीक है, चलिए, ठीक है। अब जी जी थोड़ा कनेक्ट हुई डेली, हाँ इसके लिए अभी अभी उन, सर आप उनसे बात करिए, विपिन जी से, वो कर देंगे। ठीक है, चलिए मैं मीटिंग एंड कर रहा हूँ, कल मिलते हैं हम लोग।